यह application का dashboard है जहाँ पे आपको multiple options दिखेंगे हम one by one explore करेंगे सारे options सबसे पहले हम जाते हैं customers में customers में जाके आपको सबसे पहले customer add करना है तो suppose हम add करता है customer एंटर समर रैंडम नंबर अल्टरनेट नंबर ब्लांकेट जीरो फ्लाइट नंबर फ्लाइट टैन एरिया वंदे मात्रम city एंदाबाद पिन खोड आपके जो भी रहेगा पोस्टल कोड इंडिया और शबमिट तो the new customer will be added in your customer list after that only you can make an order so if you want अगर आप को customer को call करना है तो आप directly यहां से call पे कर सकते हैं whatsapp कर सकते हैं जैसे phone पे click किया तो यह by default आपके numbers यहां पे set हो जाएगा ठीक है अगर आप उसको whatsapp पे click करते हैं तो अगर यह number whatsapp पे exist है तो वह आपको chat start करतेगा और अगर नहीं है तो आपको इस type से message आएगा ठीक है फिर आपका customer का आप detail चेक कर सकते हो उसको edit करना है तो edit कर सकते हो और save करने के बाद और delete करना है तो आप delete भी कर सकते हो ठीक है तो आप यहाँ पे search करेंगे जिससे हम आईशा search कर रहे हैं तो यह आपको आईशा का detail दिखा देगा उसके mobile नमबर इसके address के साथ ठीक है